वेद में कथा है कि ब्रह्मा के तीन पुत्र हैं, तीन प्रकार के ब्रह्मा के पुत्र हैं। आप लोग जानते हैं, एक देवता लोग और एक मनुष्य लोग और एक राक्षस लोग। माया के तीन गुण होते हैं, सात्विक, राजस, तामस। तो सात्विक गुण प्रधान देवता, राजस गुण प्रधान हम लोग, और तामस गुण प्रधान राक्षस। तो एक बार तीनों के प्रतिनिधि ब्रह्मा के पास गए कि चलो हम लोग उनसे उपदेश लें, हमारा कल्याण कैसे होगा। तीनों बैठे, ब्रह्मा जी आए और अपने सब पुत्रों को देखा और सबकी ओर देखते हुए एक शब्द बोला है, एक शब्द, दा दा दा, और चले गए। हो गया लेक्चर। अब सब आपस में विचार करने लगे कि ये क्या बोल गए पितामह, दा दा दा। चलो अपने गुरुओं से पूछे इसका क्या मतलब होता है। तो देवता लोग बृहस्पति के पास गए, ऐसे ही राक्षस लोग शुक्राचार्य के पास गए और अपने अपने गुरुओं से इन तीनों ने पूछा, ये दा माने क्या होता है? तो उत्तर दे दिया उन्होंने भी संक्षेप में, दाम्यत दत्त दयध्वम। इतना साल गुरुजी ने भी <laughs> फिर पूछा डिटेल कि गुरुजी ये दाम्यत माने क्या होता है? तो उनके गुरुजी ने बताया देवताओं के कि तुम लोग बहुत विषयी हो गए हो, स्वर्ग में बड़ा ऐशो आराम का सामान है, बिना पैसे के मिलता है। सोचा रसगुल्ला आ जा, आ गया। जो सोचा मिल जाता है, प्रयत्न नहीं करना पड़ता। तो बहुत अधिक आराम तलब हो गए स्वर्ग के लोग। तो दाम्यत इंद्रियों पर दमन करो, कंट्रोल करो, जीतो, ये कहा है ब्रह्मा ने। मनुष्यों ने पूछा ये दत्त माने क्या होता है? तो उनके गुरु ने कहा दत्त माने दान करो। तुम लोगों की पैसे में ही सबसे बड़ी आसक्ति है, क्योंकि सब सामान पैसे से आता है। तुम्हारा अटैचमेंट उसी में है मन का, इसलिए भगवान की ओर नहीं जा पाते, वो तुमको बांधे है। तो दान करो, जितने कम से कम में तुम्हारा शरीर चल जाए। यावत भ्रियेत जठरम तावत स्वत्वम हृदयहिनाम। भगवान ने कहा है ये मेरी सृष्टि है, तुम्हारी नहीं है। तुम तो नंगे आए थे, शरीर भी नहीं था। मैंने मां के पेट में तुम्हारा शरीर बनाया था, मां बाप ने नहीं बनाया, मैंने बनाया था। और तुम्हारे लिए इतना बड़ा प्रबंध किया था, संसार बनाकर, खाने का सामान तमाम, इतने अन्न, इतने फल, इतनी तरकारियां। तुमने कुछ पैसा दिया था? तुमको तो पता भी नहीं है किसने बनाया, क्यों बनाया।
तो तुम इस मेरे संसार से उतना ही लेने के अधिकारी हो जितने में तुम्हारा पेट भर जाए, कपड़े से तुम्हारा तन ढक जाए, एक रहने के लिए एक खाट की जगह हो। इससे अधिक अगर मैं तुमको दूं तो दान करो। दान में कम कलौ जुगे। हमारे पूर्व मनु महाराज ने कहा कि कलयुग में और कोई धर्म काम नहीं देगा, केवल दान काम देगा। प्रकट चारि पद धर्म के कलिमह एक प्रधान, तुलसीदास ने कहा, ये न के न विधि दीन दान करई कल्याण। वेद व्यास ने कहा, अदत्त दाना च भवे दरिद्री। यहां तुमको अधिकार है, मत करो दान, जाना होगा शरीर छोड़कर। अरे तो क्या हुआ, हमारे बाल बच्चे तो खूब आराम से रहेंगे। ये तुम्हारे बाल बच्चे तुम्हारे नहीं रहेंगे, तुम अलग अपने कर्म के साथ स्वर्ग जाओ, नरक जाओ, कुत्ते बिल्ली गधे बनो, तुम्हारे बच्चे अलग जाएंगे, वो कभी मिलेंगे भी नहीं। जिनके लिए तुम जोर जोर कर उनको दे गए हो, और वो आवारा भी होंगे, क्योंकि बिना कमाए उनको मिल गया है खूब पैसा, अब वो मनमाना करेंगे आचरण। अरे जब कोई कमा कर पैसा इकट्ठा करता है तो उसी में बिजी रहता है, पाप कम करता है। और जो इकट्ठा पैसा मिल जाए, है चलो आज क्लब में, आज चलो इंग्लैंड, आज है मरवा दो इसको, हम बचा लेंगे, अरबों है हमारे पास। कितने पाप करते हैं ये पावर वाले, पैसे वाले, चोरी चोरी। तो ये सबको क्या होगा मरने के बाद? तो भवेत दरिद्री, मरने के बाद भगवान इनको दरिद्र के घर में पैदा कर देंगे। तो पेट एक ऐसी चीज है कि उसको भरने के लिए मनुष्य हो, कुत्ता बिल्ली हो, शेर चीते हो, कुछ भी कर सकते हैं वो। पाप, चोरी, डकैती, मर्डर, पेट भरे।
तो देखो, पेट भरने के लिए पाप किया, फिर पाप से दरिद्र बना और फिर पाप किया, ये लिंक बन जाती है। इसलिए ब्रह्मा ने कहा मनुष्यों से दान करो, तब तुम्हारा मन अटैचमेंट से रहित होगा, तब भगवान की भक्ति करोगे। तो केवल हमको ये सोचना है कि इस शरीर के लिए ये संसार बना है, आत्मा का सुख यहां नहीं है, जिसकी आत्मा है वहां है। ये आत्मा किसकी है? परमात्मा की है, उसका अंश है। प्रत्येक अंश अपने अंशी को पाकर परिपूर्ण होता है। देखो, सारी नदियां समुद्र में जा रही हैं, कहीं से भी निकले समुद्र में जाकर शांत हो जाती हैं, परिपूर्ण हो जाती हैं। ऐसे ही जितने जीव हैं ये सब भगवान में समा जाते हैं, परिपूर्ण होते हैं, उनको पाकर। देखो, समुद्र में अरबों तरंगे उठती हैं, ये तरंगों की तरंगे कोई नहीं है, तरंग का समुद्र ही है अपना। जब वो तरंग समुद्र में समा गई, समुद्र बन गई। और आपस में तो थोड़ी देर के लिए दो तरंगे मिल गई। ऐसे ही सब जीव हैं, जैसे ट्रेन में, जहाज में, बस में तमाम यात्री बैठते हैं। आप कहाँ जाएंगे? इलाहाबाद। आप कहाँ जाएंगे? कानपुर। ऐसे बातें करते जाते हैं। इलाहाबाद आ गया, उतरने लगा। अरे साहब आप जा रहे? हाँ जी। अरे मैं अकेला रह जाऊंगा ट्रेन में, कंपार्टमेंट में। अरे साहब तो फिर हम क्या करें, हमारा स्टेशन आ गया तो हम तो जा रहे, आप भी चलिए ना। अरे साहब मैं, मेरा तो आगे है जाना कानपुर।
कोई नहीं जाता साथ। ऐसे ही ये माँ बाप भाई बहन बेटा बेटी सब है। यह कुछ दिन के लिए भगवान ने शरीर दिया है, बेटा मेरी भजन करके मेरे पास आ जाना, ये हम दे रहे हैं तुमको मूलधन। हम भूल गए, अब टाइम हो गया, बाप को जाना चाहिए पहले। अरे ये कायदा कानून नहीं है, बेटा पहले जा रहा है, नाती पहले जा रहा है, अब बाबा जी बैठे हैं। धृतराष्ट्र के सब मर गए, तो धृतराष्ट्र अकेले अंधे, इतना बड़ा सारे भारत का सम्राट, इतना बड़ा दुख, और जिसके बेटे एक से एक बड़े बलवान बुद्धिमान, दुर्योधन वगैरह सब मारे गए। श्री कृष्ण को जानता था कि ये भगवान है, इन्होंने ही मरवाया है सबको। तो आया भगवान के पास और कहता है, एक बात पूछूंगा आपसे। ने कहा पूछो पूछो। हमने ऐसा कौन सा पाप किया कि मेरे सारे बच्चे मारे गए और मैं अंधा बैठा हूं? तो उन्होंने कहा तुमको मालूम है पिछले जन्म में? उन्होंने कहा हाँ वो भी याद है। उसके पिछले जन्म में वो भी याद है। उसके पिछले जन्म में वो भी याद है। उसके पिछले जन्म में वो तो नहीं याद। तो तुम्हारे अनंत जन्म बीत चुके हैं, उसमें से दो चार जन्म की याद भी है, तो तुम्हें क्या पता है कितने पाप किए हैं तुमने। तुम्हारे ही पाप का फल ये मिला है तुमको। भगवान किसी को अच्छा बुरा का फल नहीं देते, जो तुम करते हो उसी का फल देते हैं। तो अनंत जन्म में हमने अनंत पाप किए हैं, अनंत पुण्य किए हैं, अनंत काल तक भोगे तो भी नहीं जाएंगे, वो समाप्त होंगे। लेकिन भगवान का एक कानून है, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज। आए जीव तू मेरी शरण में आ जा, एकम, और कहीं मन का अटैचमेंट न हो, ये शर्त है।
माँ बाप, बेटा, स्त्री, पति, धन, प्रतिष्ठा, कहीं न रहे अटैचमेंट, तो अहं त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि, सब अनंत पापों को माफ कर दूंगा और आगे का ठेका ले लूंगा। ये दयालु बाप ने एक एक कानून बना दिया, वरना तो किसी के पापों का अंत अनंत काल तक न होता। तो हमारे जितने भी पाप पुण्य हैं, इनकी कोई सीमा नहीं है। उसी के अनुसार भगवान सबको योनियां देते हैं। एक को मनुष्य बनाया, एक को कुत्ता बनाया, और मनुष्य बनाया तो एक को राजा के घर में, एक को भिखारी के घर में, में कुत्ता बनाया, एक कुत्ता तो प्राइम मिनिस्टर का है, प्रेसिडेंट का है, कार में चलता है, और एक दिन भर डंडे खाता है, फिर भी पेट नहीं भरता। सबका उसके कर्म के अनुसार फल देते हैं अंदर बैठकर। ध्यान दीजिए, भगवान सबके हृदय में बैठे हैं, कुत्ते, बिल्ली, गधे, मच्छर, सबके। वही भगवान जो गोलोक में रहते हैं, वही एक वही साथी हैं हमारे। संसार में कोई बाप कोई बेटा किसी के <laughs> साथ गया है आज तक? महापुरुष हो चाहे कोई हो, सब अलग अलग जाते हैं, लेकिन भगवान अपने बेटे का साथ नहीं छोड़ता। ईश्वर सर्वभूतानाम हृदय से अर्जुन तिष्ठति। अर्जुन, मैं सबके हृदय में रहता हूं। अठारहवां अध्याय का इकसठवां श्लोक। सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टः। पंद्रहवें अध्याय का पंद्रहवां श्लोक। मैं सबके हृदय में रहता हूं। कहीं जाने की जरूरत नहीं किसी को। मंदिर में कैसे जाऊं, पैर खराब है। अरे मैं तो सबके हृदय में हूं, क्यों यहां वहां जाते हो? मान लो, मान लो, बस कोई पाप करने की हिम्मत नहीं पड़ेगी। फिर अंदर बैठे हैं, नोट कर लेंगे, फिर दंड देंगे, कोई चाल नहीं चलेगी किसी की। न पैसा काम देगा, न पावर काम देगा, न तिकड़म काम देगा, वो नोट कर लेंगे।
देखो गवर्नमेंट के पास ये डर से पुलिस पकड़ लेगी, मिलिट्री है, तमाम डर से हम लोग थोड़ा थोड़ा मनुष्य बने हैं। अगर गवर्नमेंट ऑर्डर कर दे अगले 24 घंटे में गो जो भी व्यक्ति जो भी करेगा उसको फल नहीं मिलेगा, तो फिर देखो 24 घंटे बाद नारायणगढ़ में क्या बचता है। सब एक दूसरे को खा जाए। ये डर से थोड़ा थोड़ा हम मनुष्य बने हैं, बचे हैं। ऐसे अगर भगवान का डर हम मान लेते तो कोई जरूरत नहीं, पुलिस मिलिट्री कोर्ट सब बेकार, कोई पाप करेंगे कैसे? वो देख रहा है। हम बोलते तो हैं घट घट व्यापक राम, मानते नहीं। बड़े बड़े विद्वान कहलाने वाले, बड़े बड़े ज्ञानी भी सदा नहीं मानते। कभी मान भी लिया, हाँ भगवान अंदर बैठे हैं, वेद कहता है, शास्त्र कहता है, सारे संतों ने बताया है, वो अंदर हैं, फिर भूल गया। फिर हम जो सोच रहे हैं कोई नहीं जानता। बीबी के खिलाफ बैठा सोच रहा है, बीबी के पास, बाप के खिलाफ सोचकर बाप के बगल में बैठा है, अरे गुरु के खिलाफ सोच करके उसी के बगल में बैठा है। गुरु जी तो बड़े लालची हैं, पैसा मांगते हैं। अगर किसी से कहा जाए अरे दान करो सब कल्याण होगा, ये मानव देह पता नहीं कब छिन जाए, ये तो रुपए पैसे की बात करते हैं। <laughs> हाँ, अरे किसी को नहीं देना चाहते आप। <laughs> और अगर कुछ संकोच हुआ भी, और भिखारी पीछे ही पड़ गया है, हाथ डाला, पांच का नोट है, ये दो का है, एक का है, ये आठ आना है, दस, दस पैसा ले, ऐसे दे रहे हैं जैसे ये भगवान है, ये इनकी संपत्ति है, ले। और सबसे छोटा सिक्का, ये अहंकार है हम लोगों को। और है क्या? एक करोड़, एक अरब, एक खरब, बस इसी को संपत्ति कहते हो।
तुम्हें पता है कि पैसे का की अथॉरिटी अंतिम है कुबेर। उसके आगे अगर खड़े हो जाओ तो हार्ट फेल हो जाए। तुम कहते हो बिल गेट्स बड़ा पैसे वाला, मुकेश अंबानी बड़ा, अरे ये तो एक छोटी सी जगह है नारायणगढ़, इसी को नहीं खरीद सकते। ये है कि पैसे वाले हैं, कुबेर है, और वो भी भगवान के आगे क्या है? पर उपास कुबेर घर जो विपक्ष रघुवीर। अगर भगवान के खिलाफ हो जाए कुबेर तो वो भीख मंगवा दे उसको। <laughs> हाँ, ये अहंकार हम लोगों को। तो ये तो कोई भगवान की कृपा या कोई संत मिल गया तो हम लोग कुछ दान कर देते हैं, चलो थोड़ा बहुत नथिंग से समथिंग अच्छा है, वरना हम लोग <laughs> हम कोई बेवकूफ है क्या जी? अपनी कमाई से पैसा कमाए हैं, कोई देने के लिए है? हाँ, हम बुद्धिमान हैं, ना उधो के देने ना माधव के लेने। <laughs> अपने को बुद्धिमान कहते हैं। मरने के बाद चलेगा पता, देखा जाएगा, देखा जाएगा। अरे नहीं, भोगा जाएगा मिस्टर, देखा नहीं जाएगा। बहुत दिन नहीं है। अरे बहुत से बूढ़े बैठे हैं यहां, सोचे कैसे आ गया बुढ़ापा, हम कब पैदा हुए, कब बच्चे रहे, कब जवान हुए, कहां पहुंच गए। थोड़ा और बाकी है, परख लो। <laughs> और ये भी नहीं है कि बुढ़ापा आएगा ही, पता नहीं कब टिकट कट जाए। तो इसलिए हमको समझना है, सोचना है, तन मन धन ये तीन चीजें हमारे पास हैं। किसी के पास ज्यादा है, किसी के पास कम है, और इसमें तन और धन ये दोनों किसी के पास बहुत ही कम है, अपने पेट नहीं भरता, तो वो क्या करे? मन। उसके लिए वेद कहता है मन से चिंतन करो हरि गुरु का, इससे अंतःकरण शुद्ध होगा।
तन नहीं है सेवा के लायक, धन नहीं है सेवा के लायक, लेकिन मन सबके पास है, कुत्ते बिल्ली गधे के पास भी। भगवान कहते हैं तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर। अर्जुन मेरा निरंतर स्मरण कर। हम तन धन की शर्त नहीं लगाते, हम उनके लिए लगाते हैं तन धन की शर्त जिसके पास है। जिसके पास नहीं है उसके लिए दंड नहीं है, अगर है तो फिर दंड मिलेगा। सस्तेनो दंड मर्हति। वो जैसे हमारी गवर्नमेंट कहती है तुम ब्लैक मनी कब कमाए बैठे हो, पकड़ गए दंड मिलेगा, ऐसे वो गवर्नमेंट कहती है कि तुमने हमारी सृष्टि से इतना सामान बटोर लिया है, ये हमारी सृष्टि से बटोरा है, तुम्हारे पास क्या था? कोई तुम्हारे पास तो शरीर भी नहीं था। इसीलिए भगवान बड़े चालाक हैं, वो कहते हैं देखो भाई तुम्हारा टाइम हो गया, अच्छा तो फिर हम जाएं, हाँ चलना है, तो फिर शरीर तो ले जाने की परमिशन होगी। अरे नहीं नहीं, फिर तो इसमें हीरे जवाहरात जड़ के ले जाओगे तुम, शरीर भी रख जाओ, वरना तो ये संसार खाली कर देते अमीर लोग। क्या किया हमने, देखो महल बनवा दिया दस अरब का, अच्छा किया, हमारी पृथ्वी को सजा दिया, बेटा जा। लेकिन जो इसके सजाने में पाप किया है, पैसा कमाने में, उसका दंड भोगना पड़ेगा। <laughs> अरे ये तो मैं छोड़ के जा रहा हूं, दंड कैसा है? जी हाँ, एक तो हमारी जमीन में तुमने दस करोड़ का मकान बनाया, ये पृथ्वी हमारी है ना, कि तुम ले आए थे कहीं से। दूसरी की जमीन में दूसरा कोई बिल्डिंग बना ले <laughs> तो वो बिल्डिंग बनाने वाला का नहीं रहेगा। हाँ, इसलिए हम लोगों को सावधान होना है और जल्दी से जल्दी और सदा ये रियलाइज करने का अभ्यास करना है, वो मेरे अंदर बैठे हैं। बस इसी एक बात का अभ्यास कर लो।
हर दस मिनट पर हाँ बैठे हैं, काम करो। तीन चार सात पांच बारह छह अठारह छह चौबीस अंदर बैठे हैं। अधिक टाइम नहीं खराब करने को हम कह रहे हैं, एक सेकंड को जैसे यूं कर लेते हो, काम करते करते यूं कर लेते हो, छींक लेते हो, खांस लेते हो, ऐसे एक सेकंड को अंदर बैठे हैं, अंदर बैठे हैं, अंदर बैठे हैं। तब फिर इतना अभ्यास हो जाएगा कि हर समय तुमको ये फील होगा अंदर बैठे हैं। बात खत्म। अब तुम अकेले नहीं कभी अपने को फील करोगे। प्राइवेट, ये प्राइवेट शब्द बर्बाद कर रहा है। हम अकेले नहीं हैं, हम और हमारा बाप भगवान, एक बालक एक उसका पालक, दोनों एक जगह पर हैं, जरा सी दूरी नहीं है। ये बात मानकर और अभ्यास करके हम अपना लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद। लाडली लाल की।